आज मैं लेकर आई हूँ सूजी का इतना टेस्टी नाश्ता कि इसके सामने समोसा, कचौड़ी सब आपको बेस्वाद लगेगा। एक बार अगर आप बना लिए तो इसका स्वाद आप कभी नहीं भूल पाएंगे। इसे बनाने के लिए हमें ले लेना है पानी तीन कटोरी और इसमें एक चम्मच नमक डाल दिए हैं, चार चम्मच रिफाइंड ऑयल। अब पानी में उबाल आने देना है। इसका मेजरमेंट करना है एक कटोरी सूजी में तीन कटोरी पानी। तो पानी उबल गया है तो गैस को हमें धीमा कर लेना है और इसमें एक कटोरी सूजी को डाल दिए हैं। सूजी डालकर धीमी आंच पे इसे पकाना है। इसे चलाते हुए पका लें। सूजी अच्छी तरह से कुक हो जाए तो हमें गैस को बंद कर लेना है। देखिए सूजी अच्छी तरह से पक गया है। अब हम गैस को बंद कर दिए हैं और इसे ठंडा होने देना है। जब तक ये ठंडा हो रहा है इधर हम मसाले तैयार कर ले रहे हैं। तो हम ले लिए हैं उबले हुए आलू। आलू को छील लिए हैं पहले। अब इसे मैसर से मैस लेना है। आलू को मैश कर लिए हैं। इधर सूजी का जो आटा था वो ठंडा हो गया है। अब इसका आटा लगा लेना है। तो सॉफ्ट आटा गूँथ लेना है। इसमें एक्स्ट्रा पानी नहीं लगा है, उतना ही में हो गया है। सॉफ्ट आटा लग गया है। देखिए इसी तरह का सॉफ्ट आटा हमें लगाना है। हमें आठ दस काजू ले लेना है और इसे कट कर देना है। एक कढ़ाई ले लें और कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाल दें, ज़्यादा तेल नहीं, थोड़ा सा, और इसमें थोड़ा सा मूंगफली फ्राई कर दें। तो मूंगफली को फ्राई कर लेना है हल्का। फिर इसी में काजू जो कटा हुआ था उसे भी डालकर फ्राई कर लेना है।
काजू और मूंगफली फ्राई हो गया है, इसे एक बर्तन में निकाल लें। अब इसी कढ़ाई में थोड़ा सा तेल और डाल दें और थोड़ा सा जीरा डाल दें और थोड़ा सा हींग हींग एकदम कम डालें और तीन चार हरी मिर्च कट करके उसे भी डाल दें और इसमें प्याज, एक बड़ा प्याज को फाइन चॉप करके डाल दें। इन सबको फ्राई कर लेना है। अब इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालें और नमक एक छोटा चम्मच, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा जीरा पाउडर। अब मसालों को हमें फ्राई कर लेना है। हमें इसमें उबले हुए आलू जो मैश करके रखे थे उसे डाल देना है। आलू को मसालों के साथ अच्छी तरह से फ्राई करना है। चलाते हुए आलू को फ्राई कर लें। अब इसमें थोड़ा सा कसूरी मेथी डाल दें। कसूरी मेथी डालकर फिर थोड़ा सा फ्राई करें। अब इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल दें और गैस बंद कर दें। ये मसाला रेडी हो गया है। गैस बंद कर दें, इसे ठंडा होने दें। आधा घंटा में आटा अच्छी तरह से सेट हो गया है। छोटा सा लोई ले लें, लोई को गोल कर लें और इसका इस तरह से कटोरी बना लें। इस तरह से उंगलियों से दबा दबा कर कटोरी बना लें। अब इसमें आलू का स्टफिंग को भर दें, दबाकर अच्छी तरह से और इस तरह से इसका मुंह बंद कर दें।
इसी तरह से सारे बॉल्स तैयार कर लें। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आपको मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इसे अब फ्राई कर लेते हैं। तो कढ़ाई गर्म कर लिए हैं और तेल अच्छी तरह से गर्म हो गया है। गैस की फ्लेम को तेज़ ही रखना है, धीमा नहीं रखना है। लेकिन इसे अभी पलटना नहीं है, अभी मैं इसे सेट कर ले रही हूँ। इसी तरह से सेट कर ले सारे बॉल्स को और इसे कुछ देर एकदम नहीं छूना है। एक डेढ़ मिनट हो गया है, इसके बाद इसे पलट ले रहे हैं। हल्के हाथों से पलटना है। इसे अलटते पलटते हुए अब अच्छी तरह से फ्राई कर लें। अब ये फ्राई हो गया है, गोल्डन ब्राउन हो गया है, तो इसे निकाल लेना है। इसी तरह से सारे बॉल्स तैयार कर लें। मुझे तो ये नाश्ता बहुत पसंद है, आप लोगों को कैसा लगा? आपको सूजी का ये नाश्ता कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें।